ही गाईज वेलकम वेक टो में चैनल तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने एक बेबी सेट बनाया है इसका फर्स्ट पार्ट हम अल्रेटी डाल चुके हैं इसमें हमने फ्रॉक का वीडियो डाला है ठीक है तो हमने यहाँ पर जीरो से 6 मन तक की बेबी का बनाया है अगर आप इसको इसे बड़ा साइज बनाना चाहते है तो हमें कॉमेंट करके बोले हम उसका आपको रिप्लाई दे देंगे तो इस वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्कप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आज हम आपको यह पैंट बनाना बताएंगे तो और बाकी सारी वीडिय आपको डिस्कप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ठीक है तो बहुती सुंदर सा सेट लगता है इस पूरे सेट में आपका आपकी जो उन लगे की सम्तिंग डहिसो ग्रम उन लग जाएगी तो डहिसो ग्रम उन में आपका पूरा सेट बन जाएगा like frog बन जाएगी pen बन कोई भी वीडियो है ठीक है इस साइड में बटन दिखेगा इसको टच करेंगे तो जो बॉक्स खुलेगा उसको डिस्क्रफशन बॉक्स कहते हैं यहाँ पर आपको सारी वीडियो के लिंक मिल जाएंगे और या फिर चैनल को ओपन करें दिकिए और बनाए इसको टच करेंगे तो चैनल ओपन हो जाएगा फिर वीडियो में जाके उपर यह वीडियो लिखा है इसमें जाके भी आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी फिर आप इस वीडियो को लास्ट में लेके जाएं जिसे आपको यह लास्ट में एंड स्क्रिन मिल जाएगी इसमें भी आपको सारी व आलाइन खरी दिये इसको तो ऊण लाइन आप खरी सकते हैं तो ईए देखेंए सबसे पहले हम चैन बनाएंगे तो 2 चैन होगी 3 चैन होगी 4 5 छे साथ आठ आठ चैन बनाने के बाद एक चैन और बना लेंगे 9 चैन बना ली हमने ठीक है नो चेन बनाने के बाद देखिए एक चेन छोड़के second वाली चेन में डालके हमें एक single crochet बनाएंगी इसके पास वाली चेन में एक बनाएंगी फिर इसके पास वाली चेन में बनाएंगी अब एक चेनल के इसको घुमा लिया घुमाने के बादे फर्स्ट वाले में हम देखिए बैक लूप में डालेंगे पीछे वाले धागे में डालकर एक सिंगल क्रोशे बनाया देखिए दो बैक लूप में हमें डालना है ठीक है पीछे वाले धागे में डालना है चार हो गई पाँच छे साथ और ये लास्ट आट तो दो रो हमाई कम्प्लीट हो गई है फिर से एक चेन लेकर हमें इसको घुमाना है फिर से बैक लूप में डालकर हमें आठ सिंगल क्रोशे बनाना है देखिए दो हो गई ये तीन हो गई चार पांच छे सार्थ और ये लास्ट आट ठीक है इसी तरीके से हमें एक चेन लेकर फिर से हम घुमाएंगे और बैक लूप में हमें सारे फंदे सारे सिंगल क्रोशे बनाना है तो अभी हमाई चौथी रो चल रही है हम आगे आपको दिखाते हैं क्या करना है ये देखिए अभी आपको ये दो डिजाइन दिख रही है ठीक है चार रो में आपकी दो डिजाइन बनेंगी तो हम आपको दिखाते हैं थोड़ा बनाने के बाद आपको दिखाते हैं देख 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 डिजाइन डाली है और रो अगर काउंट करें तो हमारे पास 64 रो बनाई है ठीक है अब हमने धागा डाल दिया है इसको हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से एक जो तार हमने छोड़े थे उसमें डालके इस तरीके से सिलाई लगाएंगे फिर दिखाते हैं आपको इस तरीके से में सिलाई लगानी है इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद उनको हमने कड कर दिया बेल्ट हमारी तैयार हो गई है अब हम तक यहां पर डालेंगे उनको जोईन करेंगे का इस जोइन करने के बाद एक चैन, दो चैन दो चैन लेकर अब ते किए यहां पर हम स्यपंधी प 45 अड़ ग्रो, वश्या बनाएंगे तीनों फंदे एक साथ निकालेंगे ठीके एक चैन में दो हाफ डबल क्रोस्या बना दी अब यहां पर एक बनाएंगे हम इस जगे देखी इस जगे डालकर एक बनाएंगे इसके पास वाली चैन में भी एक बनाएंगे ठीक है दो चैन में हमने एक एक बनानी है तीसरी वाली चैन में हमें दो हाप डबल करोसे बनानी है ठीक है हर तीसरी चैन में हमें वंदा बढ़ाना है देखे एक बापच इसी जगे एक और बना ली ठीक है फिर दो चैन में हम एक-एक बनाएंगे इन दोनों में एक-एक बनाएंगे यहाँ पर एक बनाया दो चेन में एक-एक बना लिए हमने, तीसरी बाली चेन में फिर से हम 2 बनाएंगे इसमें हम 2 बार बनेंगे एक बापस इसी जगे एक और बनίο dare रों हो जाएंगी ठीक है तो इसी तरीके से स्रो को हमें complete करना है ज्रो के बाद तीसरी चैन में हमें डौ habil क्रोशे बनानी है, ठीक है? तो इन दोनों में देके एक एक बना लिए हमने, तीसरी वाली चैन में हम दोबनाएंगे, तो इसी तरीके से हमें इस रोह को स्क्री Uni कर एंए, फिर आगे हम आपको दिखेंगे, क्या करना है? आई ये ए गर्फ आइक होप संबज आ रहा होगा हमने दिखी पूरी रोर कंप्लीत कर दी है इस तरीके से अब देखें हम क्या करेंगे यहाँ पर chain बनाएंगे सबसे पहले 3 chain बनाएंगे 1, 2, 3 3 chain बनाने के बाद अब सेम इसी जगे हम double crochet से बनाएंगे chain को count किया तो 2 double crochet हमारे पास हो गई ठीक है एक chain लेकर बापस इसी जगे हम 2 double crochet से बनाएंगे एक और ये 2 इस तरीके से हमें design बनानी है ठीक है अब हम 1, 2, 3 तीन chain छोड़के चौथी वाली chain में 2 double crochet बनाएंगे एक और ये 2 एक chain बापस 2 double crochet एक और ये 2 ठीक है फिर से देखिए एक, दो, तीन तीन chain छोड़के चौथी chain में फिर से same design बनाना है तो design में कुछ नहीं करना है दो double crochet एक chain और दो double crochet बनाना है ठीक है इस तरीके से तो 0 से 6 मन तक के बेबी के अराम से आने बाला है वीडियो में हमारे पास कुछ comment आये थे कि हम baby boy का भी पुरा set बनाएं आप में से जो जो छोड़के चौथी chain में same design बनाना है इस रो को हम ऐसे ही बनाएंगे फिर आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है इसी तरीके से हमें तीन तीन चैन छोड़नी है चौथी वाली chain में डालके इस रो को complete करने के बाद आगे यह क्या करना है बो हम आपको बताएंगे ठीक है यहाँ पर पूरी रो कंप्लीट कर ली है अब देखें बीच में हम लेकर आगे तीन चैन ले ली ठीक है chain को count क्या तो एक डबल क्रोशे और यह दो डबल क्रोशे हो गई एक चैन बापच इसी जगे एक और यह दो ठीक है अब इस रिजाइन के बीच में डालेंगे दो डबल क्रोशे बनाएंगे चैन लेने के बाद फिर से दो बनाएंगे ठीक है फिर इस वाली रिजाइन में डालेंगे इसमें पहले दो डबल क्रोशे बनाएंगे एक चेन लेने के बाद फिर से 2 बनाएंगे तो इस रोग को हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है तीसरी रो में हम बताएंगे क्या करना है अपने टोटल देखी यहाँ पर 6 रो बनाई है 1,2,3,4,5,6 सेम तरीके से हमने 6 रो बना ली ठीक है कुछ नहीं करना है जैसा डिजाईन चल रहा था बैसे ही बनाते हैं हमने 6 रो बना ली अब 1,2,3,4,5 पाँच डिजाईन इदर हमने छोड़ी है 1,2,3,4,5 पांच बैक साइड में, टोटल 10 हमने डिजाइन छोड़के एक, दो, तीन, चार, पांच एक, दो, तीन, चार, पांच पांच इस साइड में छोड़ जी ठीक है और हमने यहाँ पर सेप्टी पिन लगा लिया एक, एक डिजाइन हमारा बचाए दोनों साइड में हमारे पास एक एक डिजाइन है तो अब देखे हम क्या करेंगे यहां पर इसको जॉइन करना है तो कैसे करना है साइड में ही हमने तीन चेन बना ली ठीक है साइड से तीन चेन बना के यहां पर एक डबल करोसे बनाएंगे पाँच पाँच डिजाइन छोड़ने के बाद बीच वाले डिजाइन बना रहे हैं ठीक है यह तीन डबल करोसे हो गई है एक इस पर बनाएंगे तो चार हो जाएंगी और एक यहाँ बनाएंगे हम इसमें ठीक है तो पाँच डबल करोसे हमारे पास हो गई है ठीक है पाँच होने के बाद अब जो हमने 70 पिन लगाई है पहले हम पांच डिजाइंग छोड़ने के बाद जो यह स्पेस दिख रहा है इसमें बनाएंगे यहां पर ठीक च्छे डबल करुस्या एक यहां बनाएंगे तो टॉप जाएंगी. एक यहां बीच में बनाएंगे तो 8 हो जाएंगी फिर इसके ऊपर बनाएंगे तो 9 और एक यह 90 पिन निकाल के यहां बनाएंगे तो 10 डबल कुरुसे हमारे पास हो जाएंगी इसमें डालके इसको जोइन करेंगी इसमें डालके इसको जोइन करेंगी इस तरीके से 5-5 हमने डबल ग्रोस से दोनों साइड में बना ली है अब यह ओपन आपको जो दिख रहा है इसको हम सिलाई चे इसलाई लगा देंगे फिर आगे आपको दिखागते हैं हमने इसलाई लगा दी है यहाँ पर ठीक है तो अब हम इसको बनाने के बाद आपको दूसरा वाला कैसे बनाना है बो हम आपको दिखाएंगे हमने एक पैर का जो है बना दिया है दूसरे पैर का कैसे बनाना है बो हम आपको दिखाते हैं तो इसके लिए क्या करना है सबसे पहले हम इस जगे जो हमने एक दस डिजाइन छोड़ी हैं इसमें हमें कैसे डिजाइन बरानी है सबसे पहले उनको जोइन करेंगे हम इसमें ठीक है लेकर बापस इसी जगे एक डबल क्रोस्या बनाएंगे चेन को काउंट किया तो दो डबल क्रोस्या हो गई हमारे पास एक चेन और फिर से इसके अंदर दो डबल क्रोस्या बनाएंगे इस तरीके से डिजाइन बना दी अब जो बीच में हमने यह जोइन किया था ना दस डबल क्रोस्या बनाएं थी दोनों साइड 5 पाश इसमें देखिए आपको साइट से दो फंदे दिखेंगे थीक है इसमें हमें 2डबल क्रोस्या बनानी है एक और बापस इसी जगे बनाएंगे दो ठीक है यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है आपको और दो डबल क्रोसिया हम इसमें बनाएंगे दूसरे वाले फंदे में इसमें ठीक है एक और एक दो तो एक डिजाइन हमारा यहाँ पर बढ़ जाएगा इस तरीके से बढ़ गया अब यहाँ पर इस वाली डिजाइन में डालेंगे इसमें सेम डिजाइन बनाएंगे पहले दो डबल क्रोसिया चेन और फिर से दो एक और एदो ठीक है इसके पास वाली डिजाइन में भी सेम बनाएंगे हम जैसे डिजाइन बनी है सेम ऐसे हम बनाएंगे इस रो को थोड़ा पास से देखिए यहाँ पर इस फ़ले डिजाइन में डालेंगे पहले दो डबल ग्रोस्या चेन फिर से दो एक और यह दो ठीक है तो इस रो को हम ऐसे ही बनाएंगे जितनी भी यह डिजाइन है डिजाइन में सेम डिजाइन बनाके इस रो को कम्प्लीट करने के बाद आगे हम आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है पूरी रो बनाने के बाद दिखाते हैं देखिए पूरी रो बन गई है स्टार्डिंग में जो तीन चेन ली थी इसमें डालके इसको जोइन करेंगे बीच में लेकर आएंगे बीच में लाने के बाद फिर से तीन चेन एक दो तीन और फिर से सेम डिजाइन बनाएंगे चेन को काउंट किया तो एक हो गई डबल करो से आए और दो एक चेन फिर से दो डबल करो से बनाएंगे अब जो बीच में हमने एक डिजाइन बढ़ाया था यह देखिए इसमें इसके बीच में डालेंगे यहाँ पर यहाँ पर पहले दो डबल करो से बनाएंगे चेन और फिर से दो बनाएंगे अब इसके पास वाली डिजाइन में डालेंगे इसमें भी सेम ऐसे ही डिजाइन बनाएंगे तो अभी हमाई दूसरी रो चल रही है इसके बाद हमें एक रो और बनानी है टोटल तीन रो बनानी है फिर हम आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है ठीक है यह देखिए सेम तरीके का डिजाइन बनाना है इस रो को बनाने के बाद सेम ऐसा ही हमें एक रो और बनानी है तीन रो बन जाएंगे हमारी फिर हम आपको आगे बताएंगे आगे क्या करना है देखिए कुछ नही पास अब दिखें यहां पर हम बाउडर बनाईंगे तो बाउडर बनाने के लिए क्या करना है सबसे पहले पीछे book वाई से डॉंगों Pode पीछे के साइट हैं रहे summum successful गर बनाना है तो हमें फ्रेंट पोस्ट और बैक पोस्ट डबल ग्रोस्या बनाते हुए इस रो को हमें कम्प्लीट करना है बाउडर की पहली रो है इसको बनाने के बाद सेकंड रो में क्या करना है वो हम आपको दिखाते हैं पूरी रो हमने यहां पर कम्प्लीट कर ली है अब स्टार्डिंग में जो चैन बनाई थी उसमें डालके इस तरीके से जोइन करेंगे तीन चिन फिर से बनाएंगे हम एक दो तीन अब जो फंदा जैसे देखेगा उसको बैसे बनाना है यह वाला उपर से दिख रही है तो उसको बैसे बनाना है टीक है तो अभी हमारे बाउडर की दूसरी रो चल लएए इसके पाद हमें एक रो से मैसी ही बनानी है तो तीन रो जब हमारी हो बन जाएंगी तो हम आगे आपको दिखाते हैं आगे क्या करना है तो फंदा जैसे दिखेगा उसको बैसे बनाते जाना है अगली रो में भी सेम रिपीट करना है घ्रत जाएंगे क्या काण्या है तीन रो के बाद लुक हमने उनको कट कर दिया अब हमने डौरी बना लिए तो डौरी बनाने के लिए उनको चेन बनानी है ठीक है तो आप डालना चाहें तो डाल तकते हैं सही रहती है अगर आपको बेबी के लूस लगे धिला लगे तो आप इस से टाइड भी कर सकते हैं आपका चोईस है तो हमने डोरी इसमें डाल दी है I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो को लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करके जरूर बताएं आपका एक प्यारा सा कॉमेंट जरूर आना चाहें मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कॉमेंट करते हो और बाकी सारी वीडियो के लिंक हमने डिसकॉप्शन बॉक्स में दे दिये हैं जाके देख लि पनी अगली वीडियो में जब तका विसकॉं जोई करें बाई